हाँ बताओ बनते।
मंगल कैसे हरिचंद जी आप?
वो बनते बहुत बहुत साधुवाद। आज के आपने बहुत ही अच्छी देशना की है और बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपने शेयर की हैं। बल्कि हम हम भी महसूस करते हैं बनते आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सत्य आपने लोगों को ना आज देशना में आपने बताई है कि वास्तव में इंडिया में ये सारी चीजें हैं भंते भंते के प्रति इतना सम्मान नहीं है बहुत सारे। अच्छा, एक ऑर्गेनाइजेशन है भंते, मैं उससे जुड़ा भी हूँ, वहाँ तो बिल्कुल ही वो भंते लोगों को ना, भिक्षुओं को बिल्कुल ही ना ऐसे समझते हैं कि जैसे उनका कुछ ज्ञान नहीं है या सारे दोषारोपण उनके ऊपर करते रहेंगे, सुनने कोई तैयार नहीं रहते भंते वो।
बिल्कुल। लोगों को लगता है कि भिक्षु को ज्ञान होना चाहिए।
है ना।
भिक्षु का अगर मेन शील संवर भी है तो भी बहुत है। विद्वत्ता कैसा बुद्धि विलास क्षेत्र होता है।
नहीं भंते, नहीं भंते ये बताइए, जो जिस आदमी ने यानी गृह त्याग किया है तो उन पे ज्ञान नहीं होगा क्या? वो अलग चीज है, सीमा अलग अलग होगी भंते की हर एक भिक्षु की ना। वो जितना उन्होंने पारमिताएँ प्राप्त की होंगी इतना उनके पास होगा, लेकिन हम कैसे अपेक्षा करते हैं कि भंते को ज्ञान नहीं होगा उनके पास में या वो आचरणशील नहीं होंगे? ऐसा तो हो नहीं सकता है ना भंते। हम गृहस्थ में रह के नहीं आचरणशील नहीं हो सकते, शीलों का पालन नहीं कर सकते, लेकिन वो तो 227 नियमों का पालन कर रहे हैं, गृहस्थ में नहीं है, है ना। गृहस्थ जीवन त्याग दिया तो ये बहुत बड़ी भंते इतनी आसान चीज थोड़ी होती है इस जीवन में गृह त्याग करना है, भिक्षु बनना है, हर एक के बस की तो नहीं है।
क्या पता है आपको, जब हमारी उपसंपदा होती रहती है ना, उपसंपदा के पहले से हम लोग कितना डर जाते हैं।
जी भंते।
जब वो विनय पढ़ते दो सत्ताईस नियम, हम लोग डर जाते हैं।
जी।
मुझे यही पूछना था अभी, अ, बताना था कि मैं 6 अगस्त को मेरे पिताजी का फर्स्ट पुण्यानुमोदन था, तो उस वक्त मैंने कहा कि भंते जी को बुलाएँगे, तो भूत- भंते जी को बुला बुलाया। तो जो अ, आसपास के जो कार्यकर्ता रहते हैं उस एरिया के, तो वहाँ पे वो लोग बोले कि उनमें और हम में अ, क्या डिफरेंट है, और अ, बहुत सारे वाद विवाद करने लगे कि जो वो कर सकते हैं वो हम भी पढ़ सकते हैं, ऐसे बहुत सारे, यानी कि अ, नहीं, वो अ, दुखी होके चले गए उस अ, इस इवेंट से।
हम्म।
तो वो बोले कि पवार साहब की लड़की बहुत अ, ये ये- यानी कि हमारा आदर नहीं करने वाली है, तो मुझे बहुत खटका। और मैंने बोला नहीं करेंगे तो भंते जी ही करेंगे, उन्होंने घर छोड़ा है, अ, ये वस्त्र परिधान किया, उनका तो सम्मान होना ही चाहिए। तो उन्हें अ, वो, वो विधि के लिए पाचारण किया किया गया। और अ, मुझे तो वो बहुत बुरा लगा कि अ, वो रूठ के चले गए उस घटना से। तो मेरी गलती है।
नहीं, देखिए कैसा होता है, एक हायरार्की है buddhism में भी, एक हायरार्की है, हायरार्की प्रॉपर वर्ड नहीं है, पर एक, एक कैसा एक सिस्टम है, एक, एक, एक चार्ट है हमारे पास कि पहले किसको आदर देना है और बाद में किसको आदर देना है। ठीक है, सबसे पहले कौन है? सम्यक संबुद्ध, उसके बाद पच्चीक बुद्ध, उसके बाद आर-, अरहंत सोतापति सकृदागामी, अना-, अरहंत अनागामी सकृदागामी सोतापति, फिर सोतापति के बाद कौन है? भिक्खु, फिर भिक्खु के बाद कौन है? भिक्खुनी, फिर कौन है? श्रामणेर, फिर श्रामणेरी, फिर अनागारिक, फिर सिक्खामना, इस प्रकार सीक्वेंस है। फिर उसके बाद उपासक है। अब जब ये दो लोग साथ में, उपासक और, अ, भिक्खु, तो हमारा पहला कर्तव्य भिक्खु के प्रति, और अगर हम अपना पहला कर्तव्य भिक्खु के प्रति निभा रहे हैं और इस उपासक को प्रॉब्लम है तो गलती उपासक की है। उपासक अपने अंदर वैसा आदर भाव, गौरव भाव डेवलप करने का है, अपना अहंकार से, वो अपने अहंकार से वशीभूत होने के कारण वो समस्या उसकी है, आप ही गलती नहीं इसमें। आपका तो आपने अपना कर्तव्य निभाया, पहला कर्तव्य भिक्षु के प्रति है ना आपका, बाद में उपासक के प्रति है। सो ये आपने कुछ गलत नहीं किया। उनको ये बात समझने की, बुद्ध, बुद्ध शासन के, बुद्ध की शिक्षा समझने के कि उनका स्थान इस पूरे बुद्ध शासन में, इस पूरे चार्ट में, इस पूरी हायरार्की में कहाँ पे है। हायरार्की के हिसाब से हमें आदर देना पड़ता है। अब उदाहरण के लिए अगर समझिए, माता पिता आगे में खड़े हैं और एक तरफ बड़ा भाई आगे में खड़ा है, पहले किसको वंदन करेंगे? ऑफकोर्स पहले माता पिता को वंदन करेंगे, फिर बाद में किसको करेंगे? अ, भाई को। भले, अ, भाई ने माता पिता समान क्या किया होगा, पूरे कर्तव्य निभाया होगा, पर क्योंकि हायरार्की पहले उनकी तरफ है, पहले उधर जाएंगे इसलिए। ओके, तो उसकी गलती कि वो नहीं समझा वो बात, वो बुद्ध शासन की बुद्ध शिक्षा को समझने का है। ठीक है माधुरी जी,
Thank you sir, thank you Bhante, thank you Bhante, बहुत अच्छा लगा। जो नियम थे उपासकों के, मुझे भी बहुत जानकारी मिली और मैं पालन करने का अ, प्रयत्न तो करती हूँ, लेकिन आगे भी करूंगी। थैंक यू भंते, वंदना भंते।
अ, वंदामी भंते जी।
मंगल हो।
साधु साधु, बहुत बहुत सुंदर धम्म देशना, आपको बहुत बहुत अनेक साधुवाद भंते जी। और मैं खुद का एनालिसिस कर रही थी कि मैं किस इसमें बैठती हूँ और मैं क्या नहीं करती हूँ भिक्षुओं की। भिक्षुओं के प्रति मेरा वैसे बहुत ज्यादा श्रद्धा है और बहुत मेरा आदर भाव है, लेकिन आपने और मेरा आदर भाव बढ़ा दिया। मेरे में जो खुद में जो कमियां थी वो मैं ढूंढने लगी और आज इसके बाद कभी होगी नहीं ऐसी गलतियां, ये मैं आपसे, अ, वादा करती हूँ।
बहुत ही सुंदर कि आप, मतलब इतना अच्छा सत्य है आपका,
<laughs>
सत्य काफी स्ट्रांग है। इसका मतलब ऐसा ही होना चाहिए, इधर उपदेश चालू, इधर हमें अपने अपना स्पर्श होते जाए। वो कहते हैं नतावता धम्मदोर यावता बहुपासति। ये इतने लोग सोतापन्न सकृदागामी अनागामी कैसे हुए ये लोग?
बस मेरा यही कहना है।
इधर भगवान धर्म तो इनको उधर खुद की गलतियां दिख रही है, या खुद देख रहे हैं मुझसे गलती होनी चाहिए। जब इधर धर्म शुरू इधर अपने आप पसती हो रहा है, ऐसे तो इंसान सोतापन्न सकृदागामी होता है।
जी जी जी।
साधु साधु साधु। हम, मैं यही चाहती हूँ कि बस हम एक दूसरे के लिए सहजीवी है, हम सिम्बायोटिक है, जितने हमारे भी है तो भिक्षुओं के भी कुछ कर्तव्य है, तो उन्होंने भी हमें सिखाना चाहिए ऐसा सिस्टम। हालांकि हम बहुत अनफॉर्चुनेटली नहीं है इंडिया में, और नागपुर में तो पर्टिकुलरली नहीं है। और मुझे भी बहुत खराब लगता है जब मैं शादियों में जब देखती हूँ भिक्षुओं की जो अवस्था होती है, तो मैं ही खुद दौड़ के जाके उनको पानी पूछती हूँ, उनको ये पूछती हूँ, ऐसा खराब लगता है बहुत। <laughs>
सबसे बेकार व्यवस्था कई है तो शादियों में लोग भिक्षु को बुला तो देते हैं, है ना, बोलेंगे कि हम आपके लिए कार और भेज देंगे, भेज भी देंगे, वहां पे एक दो घंटा बिठा के रखेंगे, बिठा के रख दिया, शादी सब लगा दिया, एक तो एक दो घंटा खा, बस खाली बैठे रहो, फिर शादी बल दस मिनट में लगाओ, चलो लगा भी दिए, लगा देने के बाद फिर छोड़ने की कोई व्यवस्था नहीं करता।
बराबर। हाँ। हम्म।
इतना बेकार लगता है वहां पे वो पॉइंट, इतना बेकार क्या बताया आपको, छोड़ने की कोई व्यवस्था नहीं करता।
बराबर है।
मैं कभी नहीं, मैंने सिर्फ इसलिए मैं सिर्फ अपने करीबी जो मेरे उपासक थे उन्हीं की मैंने जितनी भी मैरिज लगाई है, और आपको बताया नहीं जितने भी हमारे करीबी उपासक थे, इधर हमने शादी लगाई, शादी लगाने के बाद वो माता पिता जिनके बच्चों की शादी हो रही है वो अपने बच्चों को वहां छोड़ के मैं जिस टेबल पे खाना खा रहा हूँ वहां पे खड़ी है, उनकी पूरी फैमिली वहां खड़ी रहती है, उनके माता पिता वहां खड़े रहते हैं। तो देखिए वो आदर, जब आप भिक्षु के संपर्क में आते हैं, धर्म सीखते, तो ये सही मायने में होता है। शादी तो लगा, लगा देखते बैठेंगे पति पत्नी भी, हम इधर भंते जी की सेवा कर रहे हैं, पर बाकी जगहों पे तो रे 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 दो दो घंटे बैठे रहो, फिर वहां पे लेने आ जाएंगे, फिर छोड़ेंगे नहीं। सबसे बेकार व्यवस्था शादी में होती है। इसलिए मैं कहूंगा अगर आप शादी में जाते हैं और आपको कोई भिक्षु दे रहा है तो प्लीज पहले अटेंशन उसको दीजिए, क्योंकि उसको वहां पे बहुत ही गिल्टी फील कर रहा हूँ। ऐसा है। हाँ, हमारे प्रणीता तो काफी अच्छी उपासक है, शी इज सो, वो बहुत अच्छा ध्यान रखते हैं प्रणीता उपासक भिक्षु का। हाँ नसीम, अच्छा और कोई?
वंदन भंते जी।
मंगल बोलिए।
मैं नसीम बोल हाँ अ, भंते जी ये आपको उपसंपदा के बारे में अ, वंदा में भंते जी ये उपसंपदा के बारे में थोड़ा बताइए ना भंते जी, क्योंकि अ, अ, श्रामणेर का थोड़ा सा अलग रहता है।
हाँ बोलिए नसीम। ओके।
और मुझे और एक बात पूछनी थी कि अ, आप अभी भंते जी बन गए तो आपको पहले से ही लग रहा था कि हम लोग निष्क्रमण गुरु जी बोलते ये पारमिता लगती है, तो आपको क्या बचपन से ही था कि मैं भ- भंते बनूंगा या जैसे ना, तो उसका ट्रैवलिंग मैं क्या सोच के मैं ऐसा पहले से रहता ही है, लेकिन क्या होता है उसमें वो जानना था। और थोड़ा उपसंपदा के बारे में अभी जो आपने बताया वो प्लीज।
मुझे लगता है कि जिसका गुरुजी कहते हैं ना कि वो पारमिता होते हैं, तो वो हमारे कैसा है कि हमको बराबर उस रास्ते पर लेके आते हैं, कोई ना कोई रीजन होता है।
हाँ।
अक्सर लोग, मैं देखा है नागपुर में लोग बातें करते हैं, अरे गरीब होता म्हणून घेतलं, गरीब था इसलिए लिया उसने, या फिर बुढ़ापे आने के बाद रिटायरमेंट होने के बाद लिया। अरे कोई भी रीजन होगा उसका, दरअसल वो कारण है उसको उधर लेके जाने के लिए, वो लेकिन बराबर उस रास्ते पे चला जाएगा। मेरा कैसा हुआ कि मैं दस दिन के लिए बना था, शामनेर दस दिन के लिए शामनेर बना था। तो फिर मैं उस समय मैंने थोड़ा शील फॉलो नहीं किया था ढंग से, तो इच्छा थी कि फिर से दस दिन के लिए बनूं, पर कभी समय आया नहीं, और एक बार समय मिल गया तो फिर वो बन गया। फिर तो मैं पाँच साल के लिए बना था, मम्मी से पाँच साल की अनुमति लेके आया था, और वो पाँच साल होते अभी छः सात साल हो गए, सात आठ साल हो रहे हैं अभी। सो भी है अभी ठीक है, तो चलो भाई चल रहा है तो चल लेके चल रहे हैं अभी। पर वो हाँ, वो एक अलग से भाव आ गया था वो, अब उसको मैं एक्सप्रेस नहीं कर सकता, उसको कभी आराम से, क्योंकि बहुत लंबी एक है। किसी दिन मैं ऐसा ही इसी विषय पर लूंगा कि मेरी जर्नी कैसी रही भिक्षु जीवन में, तो उस पर कभी लूंगा मैं एक, एक ऐसा एक, एक सेशन ले लेंगे उस पर कि हम कैसे भिक्षु बने। और सही में हर भिक्षु की कथा जाने लायक है। कभी आप ग्रामीण भंते की कहानी जानिए, अभी जो जो अभी भिक्षु है उनसे भी कहानी जानिए एक एक दिन, बहुत अच्छा लगेगा, इंटरेस्टिंग कहानी होती है कि लोग कैसे भिक्षु जीवन में आते हैं। हर एक की अपना एक बहुत अलग ही एक रास्ता होता है भिक्षु जीवन में आने का, और मेरा भी ऐसा ही था। सो बहुत लंबी कहानी, फिर किसी दिन बताऊंगा। बाकी दूसरा जो आपका था कि उपसंपदा क्या है, देखिए उपसंपदा कैसे कि दो दीक्षाएं होती है, एक तो शामनेर दीक्षा होती है और दूसरी उपसंपदा दीक्षा। उपसंपदा लेने के पहले उसको शामिल होना पड़ता है। शामिल होते हुए क्या, शामिल किसी भी, किसी भी कोई भी एक भिक्षु से वो दीक्षा ले सकता है चीवर की, उसमें भी वो चीवर पहनता है। पर कैसा होता है, किसी एक भिक्षु के अंडर में जब वो दीक्षा लेता है तो उसे सामने दीक्षा कहते हैं। उसमें उसको सिर्फ दस शील मिलते हैं, ठीक है, दस शील उसको मिलते हैं, दस शील उसको पालन करना पड़ता है और पंचाहत्तर शेकिया उसको अपनाने पड़ते हैं, पर दस शील उसके मेन होते हैं, बेस होते हैं उस सामने दीक्षा में, ठीक है। इसके अलावा ज्यादा उसको कुछ होता नहीं है। अगर उसको कोई पाराजिका वगैरह हो भी, कोई बड़ा दुष्कृत्य हो भी गया तो चीवर छोड़ेगा, फिर से चीवर ले लेगा तो वो शुद्ध हो जाएगा। तो ये सामने दीक्षा है, ज्यादा उसमें रूल्स वगैरह होते नहीं है और नॉर्मल जीवन है, ठीक है। ऐसा कहा जाता है कि कम से कम तीन साल उसने शामिल रहना चाहिए, फिर उसके बाद उपसंपदा के कोशिश उसने करनी चाहिए। सामने दीक्षा किसी एक भिक्षु से ले सकता है, पर वो भिक्षु कम से कम उसके दस वर्षावास होने चाहिए, ठीक है। वो होता है सामने। फिर शामिल होने के बाद दस भिक्षुओं के अंडर में एक, एक, एक सीमा होती है। सीमा जो कि इंडिया फिलहाल बड़ा दुर्भाग्य कि नागपुर में नहीं है, मुझे वही नागपुर में सीमा बनानी है, मेरी बड़ी इच्छा है नागपुर में सीमा बनाने की, कि सीमा बहुत इंपॉर्टेंट है। सीमा वो कृत्य है जहाँ पे भिक्षुओं का उपोषण होता है, सीमा के बाहर नहीं हो सकता। भिक्षुओं का उपोषण जो होता है, स्पेशली जो अमावस्या और पूर्णिमा को भिक्षुओं का उपवास उपोषण होता है, तो सीमा के बाहर नहीं हो सकता, सीमा के अंडर में ही होता है। सीमा के अंडर में सीमा एक बराबर एक सीमा बनाई जाती है भिक्षुओं के भिक्षु संघ के परमिशन से वगैरह, उस सीमा के अंदर उपस्थित होता है और उसी के अंदर उनकी उपसंपदा हो सकती है। भले दीक्षा कहीं भी हो सकती है, सामने दीक्षा, पर उपसंपदा वो दस भिक्षु सीमा के अंदर ही दे सकते हैं, सीमा के बाहर उसको नहीं दे सकते हैं। तो सीमा का बहुत इंपॉर्टेंस है बौद्ध साहित्य में, और बड़ी शोकांतिक की बात है कि नागपुर में नहीं है, और वो आप सबने प्रयास करना चाहिए सीमा बनाने के लिए जो नागपुर के उपासक है, है ना। तो वो सीमा के अंडर में दस भिक्षु के इससे वो उसकी क्या होती है, दीक्षा होती है, उपसंपदा होती है उसे कहते हैं। और उसमें कम से कम एक तो महास्थविर चाहिए रहता है जिसके बीस वर्षावास हुए हो। फिर उपसंपदा होने के बाद उसकी वर्षावासी गिनती होती है, और वर्षावासी गिनती कभी जब वो वर्षावास बनाता है, किसी एक विहार में तीन महीने के लिए रहता है, पर वो एक एक विहार में तीन महीने के लिए रह रहा है, तीन महीने के लिए रहते हुए अगर सात दिन से ज्यादा विहार के बाहर रहता है कहीं, सात रातों ज्यादा किसी दूसरे जगह पे बिताता है तो उसका वर्षावास टूट जाता है, फिर वो वर्षावास नहीं होता। जैसे कोई मिला के जब एक एक वर्षावास उसका बन जाता है तो उपसंपदा के बाद से जब वो वर्षावास के ही रहता है तो उसके वर्षावास गिनना शुरू होते हैं। श्रामणेर में वर्षावास नहीं होते, भिक्खुओं में क्या होते हैं, वर्षावास होते हैं। वैसे वर्षावास होने के बाद दस वर्षावास और बीस वर्षावास, दस वर्षावास हुए तो स्थविर हो जाएगा, बीस वर्षावास हुए तो महास्थविर हो जाएगा। तो ऐसे महास्थविर लगता है एक और बाकी भिक्षु लगते हैं। ऐसे भिक्षुओं के अंडर में, भिक्षुओं के अंडर में किसी एक श्रामणेर की जब दीक्षा होती है तो उसे कहते हैं उपसंपदा। उसकी भी एक विधि होती है जब वो श्रामणेर उसके लिए याचना करता है। तो एक भिक्षु होता है और ये फिर एक श्रामणेर होता है, इस प्रकार से। पर मेरे ख्याल से फिर भी मैं बताना चाहूंगा कि भिक्षु की विनय क्या है, कितने विनय है। ठीक है, आपको ये पता है कि भिक्षु दो सौ सत्ताईस विनय है, पर उपासकों ने पढ़ना नहीं चाहिए, बिल्कुल भी नहीं पढ़ना चाहिए। श्रामणेर को अलाउड नहीं है पढ़ना, तो उपासकों ने तो बिल्कुल भी नहीं पढ़ना चाहिए भिक्षु भिक्षुनियों के विनय।
ओके।
सिर्फ इतना पता है कि हाँ ये विनय काफी है, वो ज्यादा नहीं। ओके,
ओके साधु आप भंते जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
इवन आप देखिए कि आप द्वारकादास शास्त्री की द्वारकादास शास्त्री द्वारकादास शास्त्री ने सुत्त पिटक का अनुवाद किया, ठीक है, विनय पिटक के कुछ ग्रंथों का अनुवाद किया, पर विनय पिटक के पराजिका वर्ग का उसने अनुवाद नहीं किया। क्यों नहीं किया होगा? इतना विद्वान था, इतने बड़े बड़े ग्रंथों का, पर उसने वही ग्रंथ का अनुवाद नहीं किया। क्यों? क्योंकि वो जानता था कि भिक्षु के जो कुछ विनय है, कुछ विनियम है जो उपासकों ने बिल्कुल भी नहीं जानने चाहिए। तो इसीलिए मैं कई बार देखता हूँ कि कुछ लोग, कुछ उपासकों को इच्छा होती है कि भिक्षु के विनय पढ़ने की, पर नहीं पढ़ना चाहिए, इससे आपकी ही हानि होगी, है ना। नेक्स्ट,
वंदामी भंते जी।
हम्म, बोलिए मंगल।
आज की देशना आपकी बहुत अच्छी थी, उसके लिए आपको बहुत बहुत साधुवाद। और मेरा प्रश्न ये था कि काफी सारे जो उपासक लोग हैं वो भिक्षुओं को कम और बोधिचारी जो बने हुए होते हैं उनको आजकल ज्यादा इनवाइट करते हैं अपने सभी कार्यक्रमों में। जैसे शादी का फंक्शन है या कोई आ, किसी का जलदान विधि है, तो उसमें बोधिचारी लोगों को ज्यादा उन लोग ही बुलाते हैं और भिक्षु लोगों को कम बुलाते हैं। तो उसके बारे में जरा आप गाइड करिए।
तो वो इसलिए क्योंकि वो संघं शरणं गच्छामि इसको नहीं समझ पाए। दूसरी बात, श्रद्धा क्या होती है इसको नहीं समझ पाए। तीसरी बात, इस बुद्ध शासन में उनके कर्तव्य के उपासक होने के नाते इसको नहीं समझे। इसलिए इन तीन बातों को ना समझने के कारण ही वो ऐसा कृत्य कर रहे हैं और वो मिथ्या दृष्टि में है। वो बुद्ध शासन को ठीक प्रकार से समझ नहीं पाएंगे और कभी भी इस बुद्ध शासन में कुछ भी वो प्राप्त नहीं कर पाएंगे, इसके चलते।
वंदामी भंते जी।
मंगल। नेक्स्ट।
अनम्यूट कीजिए अमिता जी।
हेलो,
हाँ बोलिए,
मैं ही हूँ ना। वंदना भंते जी।
मंगलो बोलिए।
भंते जी मुझे बहुत खुशी हो रही है आपके आज दश-, अ, देशना जो सुनी ना, उसमें ना मेरे शादी में मेरे पापा जी ने बहुत सारे भिक्षुओं को बुलाया था, मतलब, अ, छह सात तो होगी, उनके लिए अलग से आसन रखा था।
ओह
मुझे वो फटाक से याद आ गया और मुझे ऐसे लग रहा है कि मैं आपके साथ शेयर करूँ ये।
वाह वाह, बहुत ही सुंदर ऐसे।
मैंने मेरी शादी का एल्बम निकाला और देख रही कि कहाँ पर बराबर था कि नहीं हुआ। तो मेरे पापा जी ने तो बहुत अच्छे से रखा था।
अरे बाप रे,
भिक्खु, भिक्खु जी मतलब भंते जी लोगों का स्थान अलग से था उनका, और शादी का मंडप अलग से था, भगवान buddha का एक बैनर लगा हुआ है। बहुत अच्छा लगा मुझे। मैंने तो खाली एक बोला था कि मेरे शादी में कम से कम एक दो भंते जी तो होनी चाहिए ना बाबा, असं कसं करता तुम्ही। माझे ते ठाण्यावाले मामा आहेत ना बोधाचार्य, ते खूप छान लग्न लावतात. तर माझ्या सगळ्या भावांचे लग्न त्यांनी लावले, पाच चारही भावांचे, माझ्यापेक्षा मोठे आहेत त्यांचे, आणि मी शेवटची होती, पाचवा नंबर माझा होता. म्हटलं माझ्या लग्नामध्ये ते लग्न लावतील पण भंतीचे लोक आदर्श आणि आशीर्वाद देतील, म्हटलं त्याच्या परमिशन शिवाय माझं लग्न लागणार नाही.
अरे वाह,
तर त्यांनी तसंच केलं आणि मला एवढी खुशी झाली ना आज ऐकून. बघा मी थोडंसं तुम्हाला, अं, आपण मला व्हिडिओसाठी अलाव करता का?
अरे वाह, बिल्कुल बिल्कुल करा अलाउड संदेश जी। ओह,
हे भंतेजींचा आशीर्वाद.
साधु साधु साधु।
थँक यू भंतेजी.